परम आदर्निय सौनिया गांदी जी केवल युवाओं के प्रतीक नहीं लेकिन जन जन की आकांशा जिन पर निर्भर है आदर्निय राहूल गांदी जी मंचपरासीन कॉंग्रिस का शीष नेतित्व और सबसे महत्पूर्ण आसपास के प्रदेश और देश भर से आए हुए ये आवाम जो एस संदेश को देना चाहते हैं पूरे देश को की बदला नहीं लेकिन बदलाव जरूरी है हिंदी फिल्म तो हम सब कुछ देखते हैं लेकिन जब हिंदी का फिल्म अगर रेयल लाइफ में तबदील हो जाए तो क्या सिती उत्पन होगी सिती या उत्पन होगी कि कुछ दिरिश्य ऐसे होंगे कि युवा बेरोजगार है किसान करददार है गरीब लाचार है घरेलू उत्पादन का डर आठ से साथ साथ से छे छे से पाँच पाँच से चार तक गिर रहा है वियापार पर ताला बंदी का ठोक लग चुका है और बैंग गोटालों पर गरीबों का पैसा चंदे के आधार पर वसूला जा रहा है और अगर ये फिल्म का दिश्च है तो फिल्म के दिश्च के साथ उस फिल्म का शीरश्च भी है और उस फिल्म का शीरश्च है कि सब कुछ ठीक है आल इज वेल आज देश का किसान देश का मजदूर देश का नौजवान दर दर के ठोकरे खा रहा है किसान को दाम नहीं मिल रहा नौजवान को रोजगार नहीं मिल रहा आम इनसान को जिने के लिए आसार नहीं मिल रहा तो मैं तो यही कहना चाहता हूँ कि अच्छे दिन आज कच्चे साबित हो चुके है किसान को खुशाल करने का ख्वाब किसान को आज देश में कुचल रहा है तुम्हारे फाइलों में गाउ का मौसम गुलाबी है तुम्हारे फाइल में गाओ का मौसम गुलावी है मगर ये आकड़े जूटे हैं ये दावा किताबी है तुम्हारे फाइलों में गाओ का मौसम गुलावी है मगर ये आकड़े जूटे हैं ये दावा किताबी है देश के अनदाता पेडों से लटक के सो रहा है अच्छे सपने के दिन देख बस बेबस होकर रहा देख रहा है ये आगास सौनिया जी राउजी के नित्त में पूरे देश में आवाज जाए और अब बदलाव की जरुवत है धन्यवाद जैहिन जैवारत और अब मैं अनुरोद करूँगा एक और नौजवान शिरी राजीव सात्व से के वो आएं और इस देश के नौजवान की बात कहें हम सब की नेता कॉंग्रेस की अधिक्षा अधरनिय सुनिया गांधी जी